नमस्कार दोस्तों, मैं DK Joshi law and laws में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि चैरिटेबल ट्रस्ट बनाने का आसान तरीका क्या हो सकता है। दोस्तों, यदि आप समाज के किसी वर्ग विशेष या किसी क्षेत्र विशेष में अपना उत्कृष्ट योगदान करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपके जीते जी ही नहीं बल्कि आपके संसार से चले जाने के बाद भी आपका नाम अमर रहे और आपकी संपत्ति का किसी पात्र व्यक्ति को उसका लाभ नियमित रूप से मिलता रहे, तो इसके लिए सबसे बढ़िया तरीकों में से एक तरीका है चैरिटेबल ट्रस्ट का निर्माण। उदाहरण के तौर पर यदि आप कोई हॉस्पिटल बनाना चाहते हैं और उसमें किसी रोग विशेष का ही इलाज हो, ये सब आप करना चाहते हैं तो आप एक चैरिटेबल ट्रस्ट के द्वारा इसका संचालन करवा सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि आपकी पूंजी गरीब बालिकाओं के शिक्षा और उनके उत्थान में लगे, तो इसके लिए भी आप एक चैरिटेबल ट्रस्ट बना सकते हैं ताकि उनको उसका लाभ मिलता रहे। तो आइए जानते हैं कि ट्रस्ट का निर्माण हम कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में केवल चैरिटेबल ट्रस्ट, जो पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है, उसके निर्माण की हम बात करेंगे। यदि आपको अन्य प्रकार के ट्रस्टों के बारे में जानकारी चाहिए होगी, यदि आप चाहेंगे तो आपकी डिमांड पर फिर उस पर भी हम अलग से वीडियो बनाएंगे। तो आज हम बात करेंगे पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट का निर्माण कैसे करें। अगर आप ट्रस्ट बनाना चाहते हैं तो किसी पारिवारिक सदस्य या विश्वासपात्र मित्र या रिश्तेदार को शामिल करते हुए, जिसमें दो से लेकर के पाँच की संख्या तक सदस्य शामिल किए जा सकते हैं, एक ट्रस्ट डीड का निर्माण कर सकते हैं। अर्थात ट्रस्ट डीड जैसे कोई गिफ्ट डीड होती है या सेल डीड होती है, उसी प्रकार से ट्रस्ट डीड का निर्माण आप कर सकते हैं, जिससे ट्रस्ट की शुरुआत की जा सकती है। ट्रस्ट में आप अपने पारिवारिक सदस्यों, ब्लड रिलेशन वाले लोगों को शामिल कर सकते हैं और इस ट्रस्ट में शामिल लोगों को हम ट्रस्टी के नाम से जान, जानते हैं और इन ट्रस्टीज़ के आपस में एक बोर्ड का गठन किया जाता है जिसको बोर्ड ऑफ ट्रस्टी कहा जाता है। और इस ट्रस्ट की खासियत यह होती है कि इसमें जो सदस्य हैं वह आजीवन बने रह सकते हैं और अपने बाद वह सर्वसहमति से नया ट्रस्टी को नामित कर सकते हैं। ट्रस्ट कैसे कार्य करेगा, ट्रस्ट लाभार्थियों को किस तरह से लाभ प्रदान करेगा और ट्रस्ट में अन्य डोनेशन कैसे प्राप्त किए जा सकते हैं, इस हेतु पूरा डिटेल में एक बायलॉज भी बनाया जा सकता है, जिसके माध्यम से वह ट्रस्ट अपना निर्माण नियमित रूप से करता रहेगा। दोस्तों, ये डीड बन जाने के बाद बायलॉज के माध्यम से पूरी प्रक्रिया निर्धारित कर दी जाती है कि ट्रस्ट कैसे काम करेगा, ट्रस्ट लाभार्थियों को किस तरह से मदद करेगा और ट्रस्ट में यदि डोनेशन प्राप्त करना हो तो उसकी क्या प्रक्रिया होगी, यह सब एक अलग से बायलॉज के द्वारा निर्धारित की जाती है। डीड वो बायलॉज बन जाने के बाद एनजीओ की तरह ही सोसाइटी रजिस्ट्रेशन अधिनियम 1860 के तहत पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट का भी पंजीकरण किया जा सकता है और अन्य एनजीओ जैसे सोसाइटी की तरह हर पाँच साल में रिन्यूअल यानी नवीनीकरण की आवश्यकता ट्रस्ट में नहीं है। ट्रस्ट अगर एक बार पंजीकृत हो गया तो आपको बार-बार पंजीकरण, नवीनीकरण की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस लिहाज से भी ट्रस्ट बनाना ज़्यादा आसान और ज़्यादा अच्छा है। दोस्तों, ट्रस्ट का मतलब है विश्वास। हम चाहते हैं कि यदि हम किसी पात्र विशेष को या किसी लाभार्थी को अपने संपत्ति का लाभ देना चाहते हैं तो उसके लिए हमें एक पात्र व्यक्ति चाहिए होता है और एक विश्वास पात्र मित्र चाहिए होता है। क्या पता आज आप जिस व्यक्ति पर विश्वास कर रहे हैं वह कल को विश्वास लायक ना हो और आप चाहते हैं कि आपकी पूंजी या संपत्ति किसी वर्ग विशेष के लिए काम आए, तो फिर ऐसी स्थिति में चैरिटेबल ट्रस्ट सबसे बढ़िया विकल्प हो सकता है। और ये वीडियो को आप ज़रूर अंत तक देखें ताकि आपको एक आसान तरीका समझ में आ जाए। बहुत सारे अलग-अलग यूट्यूब्स में या अन्य माध्यम से आपको बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस, बहुत सारी जटिलताओं के बारे में बता दिया जाता है जिससे समझ में नहीं आता है कि ये ट्रस्ट हम कैसे बनाएं। तो यहाँ पर एक आसान भाषा में हम आपको ट्रस्ट के बारे में बता रहे हैं, तो इसलिए इसको ज़रूर गौर से आगे देखें। ट्रस्ट का पंजीकरण सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन अधिनियम 1860 के अंतर्गत जैसे अन्य सोसाइटीज का रजिस्ट्रेशन किया जाता है, एनजीओ का रजिस्ट्रेशन किया जाता है, उसी तरह से इसका भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। सोसाइटी रजिस्ट्रेशन के लिए तो एनजीओ, अन्य एनजीओ के लिए तो पाँच साल के बाद फिर रिन्यूअल करना होता है, लेकिन ट्रस्ट में यह सुविधा है कि अगर आपने एक बार पंजीकृत कर दिया, इसको पंजीकृत कर दिया तो यह फिर लाइफ टाइम के लिए होता है। बार-बार रिन्यूअल यानी नवीनीकरण की आवश्यकता इसमें नहीं होती है। आप इस तरह से अपने सामाजिक क्षेत्र में योगदान को सुनिश्चित करने के लिए चैरिटेबल ट्रस्ट का निर्माण कर सकते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो के संबंध में यदि आपके दिमाग में कोई प्रश्न हो तो आप ज़रूर कमेंट स्पेस में लिखें और मैं कोशिश करूंगा कि आपके हर प्रश्न का जवाब मैं आपको दूं। इसी प्रकार से उपयोगी जानकारियां आपको नियमित रूप से law n Laws इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मिलते रहें, तो आप इस जानकारी को शेयर भी करें और इस YouTube channel law n Laws को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।